तो ये दूसरा भी लेके आ गई और तीसरा पीछे मेरे को दिख रहा है और अभी ये जो पहले रख के गई है वापस गई है, एक और लेके आएगी। और सामने एक WATERFALL भी है तो मैंने अभी अभी देखा। काफ़ी सारी चीज़ें हैं यहाँ पे देखने के लिए। ये तो सोने के चक्कर में मुझे लग रहा है इसको नींद आ रही है, थक रखा है। Welcome PLANET ZOO की दूसरी वीडियो में। पहली वीडियो में जिस जगह मैंने काम किया था उस जगह का नाम था GOODWIN HOUSE और GOODWIN HOUSE वो ZOO था जो काफ़ी टाइम से चल रहा है और मैंने वहाँ पे ऐसा एम्प्लॉय काम किया पिछली वीडियो में और काफ़ी सारी चीज़ें वहाँ पे सीखी। बाकी काफ़ी सारी चीज़ें सीखने के बाद मेरी ट्रेनिंग अब कंप्लीट हो चुकी है, तो अब मैंने डिसाइड किया कि मैं अपना खुद का ZOO स्टार्ट कर लूँ। और जो खुद का ZOO स्टार्ट करने वाला हूँ उसका नाम है MAPPLE LEAF WILDLIFE PARK और नॉर्थ अमेरिका में एक जगह है और बाकी वहाँ पे अभी कुछ भी नहीं है। अभी जस्ट बेसिक वहाँ पे बिल्डिंग है, मतलब ENTRANCE वगैरह है, एक दो बिल्डिंग है एम्प्लॉयज़ के लिए। बाकी वहाँ पे अभी सब कुछ जो है मुझे तैयार करना है, मुझे एक एक चीज़ वहाँ पे रेडी करनी है और मैं पूरा कस्टमाइज कर सकता हूँ, अपने तरीके से बना सकता हूँ और अपने तरीके से जो एनिमल चाहे वो लाके वहाँ रख सकता हूँ। बाकी मुझे इस बिजनेस को चलाने के लिए चालीस हज़ार डॉलर मिले हैं, उसमें मुझे बिजनेस सेटअप करना है, प्रॉफिट कमाना है और बिजनेस को काफ़ी ज़्यादा बड़ा बनाना है। तो अभी ZOO को स्टार्ट करता हूँ, मैं दिखाता हूँ कि वो लोकेशन कौन सी है। तो ये अपने ZOO की मेन ENTRANCE और ENTRANCE पे ही कुछ दो तीन बिल्डिंग्स हैं जो अभी बेसिक मुझे मिली हैं, बाकी उसके अलावा यहाँ पे कुछ भी नहीं है ZOO में अभी। तो पूरा ZOO की जो है लोकेशन है, यहाँ माउंटेन्स हैं, यहाँ नीचे ये LAKE है, ये छोटी छोटी लेक्स हैं और ये पूरा एरिया जो है मेरे पास ZOO बनाने के लिए है। मैं यहाँ पर पूरा ZOO डेवलप कर सकता हूँ। बाकी कुछ रास्ते मुझे यहाँ बने हुए मिले हैं। अब मुझे यहाँ पे शुरू से हर चीज़ स्टार्ट करनी है। अभी सबसे पहले तो मुझे यहाँ पे स्टाफ को हायर करना है और स्टाफ के रुकने के लिए जगह बनानी है, उनके जो है काम करने के लिए जगह बनानी है और उसके बाद एनिमल्स के लिए ट्रेड सेंटर बनाना है, रिसर्च सेंटर बनाना है और फिर एनिमल्स के लिए यहाँ पे HABITAT बनाना है और फिर डिसाइड करना है कि कहाँ पे कौन सा HABITAT बनेगा, कैसे बनेगा। बाकी मैं पूरा कस्टमाइज़ कर सकता हूँ हर चीज़ को। जैसे मुझे यहाँ पे HABITAT बनाना है तो HABITAT को बनाने के लिए तरह तरह की वॉल्स हैं, गेट हैं, ग्लासेस हैं, ये गेट है अलग अलग तरीके के, ये वॉल्स हैं। तो इस गेम में हर तरह की कस्टमाइजेशन हो सकती है, मतलब इतनी सारी चीज़ें हैं इसमें। ये सारा का सारा जो है यहाँ पे प्लांट्स हैं, ये रॉक्स हैं तरह तरह के, और ये गार्डनिंग के हैं और ये फैसिलिटीज़ का भी जो है काफ़ी सारा है। तो मैं इस ZOO को काफ़ी ज़्यादा बड़ा बनाने वाला हूँ और ये ZOO काफ़ी ज़्यादा बड़ा बनेगा। अभी तो जैसे ZOO को शुरुआत कर रहे हैं, बाकी इसको धीरे धीरे बनाते रहेंगे, यहाँ पे एनिमल्स लाते रहेंगे और विजिटर्स भी यहाँ पे आते रहेंगे, तो अपना बिजनेस सही से ग्रो होता रहेगा। बाकी अभी यहाँ पे एक एम्प्लॉय तो मुझे पहले से मिली है, ये यहाँ पे क्लीनिंग व्लीनिंग कर रही है। बाकी ये जगह काफ़ी ज़्यादा सही है। तो अभी सबसे पहले तो मुझे एम्प्लॉयज़ हायर करने हैं। एम्प्लॉयज़ हायर करने के लिए पहले उनके लिए मुझे कुछ बिल्डिंग बनानी पड़ेगी रुकने के लिए, और जो स्टाफ फैसिलिटीज़ होती हैं। तो यहाँ फैसिलिटीज़ में जाके स्टाफ फैसिलिटीज़ के लिए क्या क्या ऑप्शन है वो देख लेते हैं। तो स्टाफ फैसिलिटी की जो पहले मुझे दिख रहा है वो तो PLANET ZOO कीपर हट है, मतलब जो PLANET ZOO के जो कीपर होते हैं उनके लिए हट है। ये वाली दो ऑप्शन है, एक एक हज़ार डॉलर की है, एक थर्टीन हंड्रेड सेवेंटी डॉलर की है और अभी मेरे को फोर्टी थाउजेंड डॉलर पूरे मिला के मिले हैं। बाकी ये जो यहाँ पे थ्री हंड्रेड दिख रहे हैं कंजर्वेशन क्रेडिट है, तो कंजर्वेशन क्रेडिट्स जो है ये ZOO की जो है रेपुटेशन जब बढ़ती है तो तब मिलते हैं। इसकी जितनी अच्छी रेटिंग होगी ये वाली अभी तीन सौ है, तो उसके बाद उतने जो है मैं ज़्यादा एनिमल्स ला सकता हूँ। कुछ एनिमल्स फ्री में ही मिल जाते हैं, जो कस्टम्स वगैरह वालों ने पकड़े होते हैं वो फ्री में मिल जाते हैं। और ये विजिटर्स हैं, अभी जीरो विजिटर्स हैं, अभी कोई विजिटर नहीं है अपने ZOO में। और ये रेटिंग अभी ज़ीरो है क्योंकि ZOO अभी स्टार्ट नहीं हुआ है। और बाकी मुझे ये स्टाफ रूम है, स्टाफ रूम में ये एक तो छोटे वाला है और ये उससे भी छोटे वाला है, तो ये वाला लगाते हैं और ये कीपर हट लगाते हैं और ये वर्कशॉप वगैरह, तो ये सारी लगानी है। अभी सबसे पहले तो स्टाफ हायर करना है। तो स्टाफ हायर करने के लिए एक तो मुझे स्टाफ रूम बनाना है। अभी देख लेते हैं स्टाफ रूम कहाँ पे बनाना है। तो यहाँ पे तो ENTRANCE है, तो यहाँ पे तो अपने विजिटर्स आएंगे, तो यहाँ पे स्टाफ रूम बनाऊंगा तो यहाँ ठीक नहीं लगेगा, तो थोड़ा साइड में बनाना पड़ेगा स्टाफ रूम को। इधर कहीं बना सकता हूँ, यहाँ तो पानी है, इधर की साइड यहाँ पे स्टाफ रूम बना सकूँ, या यहाँ पे किसी एनिमल वगैरह का बाद में बना लेंगे। ये जगह एनिमल के लिए ठीक है। यहाँ पे क्रोकोडाइल वगैरह कुछ रख सकते हैं। स्टाफ रूम के लिए जगह देखते हैं, स्टाफ रूम के लिए कहीं साइड में जगह बनाता हूँ। ये ऊपर यहाँ पे नहीं, ये तो ZOO के अंदर जगह, यहाँ पे भी अच्छी जगह है। तो स्टाफ रूम का यहाँ पे कहीं पे देखें, यहाँ पे देख सकते हैं स्टाफ रूम का, यहाँ पे बन सकते हैं स्टाफ रूम। और स्टाफ रूम पे जाने के लिए यहाँ से रास्ता हो जाएगा। तो इधर लगा देता हूँ स्टाफ रूम यहाँ पे। तो एक स्टाफ रूम यहाँ पे लगा देता हूँ और इसके साथ में लगा देते हैं कीपर हट। तो एक कीपर हट यहाँ पे लगा देते हैं। इसका कीपर हट का ENTRANCE है यहाँ से। अब इसके यहाँ रास्ता पहुँचाना है, तो रास्ता पहुँचाने के लिए यहाँ पे वुड वाला कुछ रास्ता लगाते हैं, ये इस तरह का, नहीं ये भी नहीं, ये लगा देते हैं। इसको इससे कनेक्ट करते हैं और इसको यहाँ से कनेक्ट करेंगे और इसको इस रास्ते पे लाके जोड़ना है ताकि यहाँ से रास्ता बन सके। तो ये रास्ता बन गया है यहाँ वुड का इधर जाने के लिए, ठीक है। ये तो हो गया। अब ज़रा स्टाफ को हायर करना शुरू करते हैं। तो अभी जो है ये पूरे ZOO की ओवरव्यू है। तो ZOO जो है सुबह पाँच बजे खुलता है और रात के ग्यारह बजे खुला जाता है। बाकी टाइमिंग मैं चेंज कर सकता हूँ। तो अभी जैसे मैं इसको सुबह चार बजे खोलने के लिए कर सकता हूँ और रात को साढ़े ग्यारह तक कर देते हैं, थोड़ा एक्स्ट्रा खोलेंगे ZOO को। और ये टिकट्स का प्राइस सेट कर सकता हूँ। तो अभी अडल्ट के लिए तो टिकट मैं महंगा लगाने वाला हूँ। अभी शुरुआत है तीन डॉलर से पाँच डॉलर कर देता हूँ, चाइल्ड्स के लिए सस्ता कर देता हूँ, दो डॉलर कर देता हूँ। और ये लैंड यूटिलाइज अभी इतना हुआ है, ये हैप्पीनेस का यहाँ पे दिख रहा है कि गैस कितने हैप्पी है। और एनिमल वेलफेयर का भी, एनिमल का भी जो है, एनिमल कितने सही से ग्रो कर रहे हैं, सही से रह रहे हैं, वो यहाँ दिखेगा। ये अपने ZOO की टोटल रेपुटेशन है। और ये करंटली रिसर्चिंग जीरो है, कभी कोई रिसर्च नहीं चल रही है, कोई लॉन्च नहीं है, कोई मार्केटिंग कैंपेन नहीं चल रहा है। और बाकी ये ग्राफ्स यहाँ पे आएंगे, ये गैस का आएगा सारा का सारा। और ये कुछ क्राइम वगैरह, मतलब कुछ शरारती यहाँ पे अगर आ जाते हैं और कुछ तोड़फोड़ मचाते हैं तो वो सारा का सारा क्राइम का यहाँ पे दिखेगा कि किसी ने अगर बेंचेस ख़राब किए हैं, किसी ने बिन्स ख़राब किए हैं, या किसी ने कोई ZOO का ऑब्जेक्ट को नुकसान पहुँचाया तो वो यहाँ पे दिखेगा। बाकी ये अपने फाइनेंसिस का दिख रहा है। तो अभी परचेस इस साल जो है इतनी हुई है, ये कैश फ्लो है, ये ऑनगोइंग एक्सपेंसेस है, तो ठीक है, चलो ये तो बाद में देखेंगे। अभी एनिमल्स का देख लेते हैं। तो एनिमल्स का भी अभी जो है कोई एनिमल्स नहीं है, HABITAT भी नहीं है। तो सबसे पहले तो मुझे अभी स्टाफ हायर करना है, तो अभी स्टाफ को देख लेता हूँ यहाँ पे। तो स्टाफ में सिर्फ एक केयर टेकर है जो मैंने अभी दिखाई थी, एरिका कार्डिगन, और इसकी जो है यहाँ पे लेवल अप हो कर सकते हैं, तो मतलब इसका प्रमोशन कर सकते हैं टाइम टू टाइम। अभी इसको सैलरी देना है टू थर्टी डॉलर। तो अभी इसके अलावा मुझे कीपर हायर करने हैं, तो एक तो मैं कीपर हायर कर लेता हूँ। तो ये आ गया अपना एक कीपर, और दो कीपर ले लेते हैं।
उसके अलावा सिक्योरिटी चाहिए तो ये सिक्योरिटी वाले तो मैं चार लेता हूँ क्योंकि सिक्योरिटी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है ज़ू में। चार सिक्योरिटी वाले हो गए और इसके अलावा केयर टेकर जो साफ़ सफाई करेंगे यहाँ पे, तो एक पहले से या दो और ले लिए। एक वेट चाहिए, मतलब ये जानवरों का डॉक्टर जो है ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। उसके अलावा ये वेंडर है जो काफ़ी सारा सामान जो है सप्लाई करेगा हमें, मतलब जो भी जो है ज़ू के लिए चाहिए होगा। और एजुकेटर, एजुकेटर मतलब जो है यहाँ पे एजुकेट करने के लिए है ज़ू के डिफरेंट चीज़ों के लिए, ठीक है। ये सारे तो हो गए, ये यहाँ पे आ गया है सबके नाम और सबके यहाँ पे सैलरी भी आ रही है। तो जो वेट है उसकी इलेवन हंड्रेड डॉलर सैलरी है, कीपर्स की इलेवन हंड्रेड, इलेवन हंड्रेड और सिक्योरिटी गार्ड्स की टू एट्टी और ये केयर टेकर्स हैं इनकी टू थर्टी, इनकी सबकी सेम रेंज में है। तो जैसे जैसे इनका प्रमोशन होगा वैसे वैसे मैं इनकी सैलरी बढ़ाता रहूँगा। और ये वेंडर की सैलरी भी टू थर्टी डॉलर है। बाकी अभी शाम हो गई है तो यहाँ पे लाइटें वगैरह जल गई है। और अभी ये वाली जो बिल्डिंग है ये तो अपने डॉक्टर के लिए होने वाली है, तो वो जो डॉक्टर मैंने हायर किया वो यहाँ पे रह बैठने वाली है। और ये यहाँ पे अपनी स्टाफ स्टाफ की बिल्डिंग है, तो ये ठीक है यहाँ पे। और ये यहाँ पे अपनी ENTRANCE है, यहाँ पे टिकट वगैरह चेक होंगे विजिटर्स के। और बाकी उससे पहले मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे कुछ मैं विजिटर्स के लिए फैसिलिटी भी बना दूँ, मतलब विजिटर्स आएंगे उनके साथ बच्चे भी होंगे तो कुछ खाने पीने की जगह भी होनी चाहिए। तो फैसिलिटीज़ में देख लेते हैं क्या क्या ऑप्शन है। वैसे बहुत सारी ऑप्शंस अवेलेबल है इस गेम में, कोई लिमिट नहीं है कस्टमाइजेशन की। तो गैस फैसिलिटीज़ में यहाँ पे पहले तो एटीएम है, एक तो मैं एटीएम यहीं प्लेस कर देता हूँ ताकि जो अपने गेस्ट है वो एटीएम से कैश वैश निकाल सके अंदर चीज़ें परचेज करने के लिए। एक ही काफ़ी है एटीएम। और FOOD में जो है ऑप्शन है ये सोडा, तो सोडा वाला लगा सकते हैं। सोडा वाला थोड़ा सा साइड में करके लगाता हूँ। तो ये सोडा वाला यहाँ पे ENTRANCE में लगा देता हूँ। तो ये हो गया गुल्फी सोडा। यहाँ पे कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह, सॉफ्ट ड्रिंक्स वगैरह मिल सकती है। अब इसके अलावा लगाते हैं साथ में कुछ खाने की चीज़ें। तो खाने में जो FOOD स्टॉल्स हैं, FOOD स्टॉल्स में बर्नी बेक्स है और ये बर्नी बेक FOOD शॉप है। तो बर्नी बेक्स ही लगा देते हैं। बर्नी बेक्स काफ़ी बड़ी है ये। तो बर्नी बेक्स का जो ये है इस पर काफ़ी सारा सामान मिल जाता है बच्चों के खाने के लिए। तो ये यहाँ पे ठीक है, यहाँ पे इसका रास्ता रहेगा। थोड़ा सा इसको ऐसे घुमा के लगाते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ। हाँ यहाँ पे ठीक है, दोनों सेम लेवल पे आ जाएंगे। तो ये हो गई बर्नी बेक्स, एक हो गया FOOD का मतलब, एक हो गया जो है सॉफ्ट ड्रिंक का। और ये अपने एम्प्लॉयज़ यहाँ पे ठीक है, ये अपने एम्प्लॉयज़ यहाँ घूम रहे हैं। अभी कोई कुछ काम है नहीं, एनिमल्स वगैरह अभी आए नहीं है, तो इसे पहले डिसाइड करना है कौन से एनिमल्स लेके आने हैं और कहाँ रखने हैं। तो मैंने थोड़ा सा वेट किया, पहले जो है रात हो गई थी, अब दिन हो चुका है। और पहले मैं सोच रहा हूँ कि ज़ू को पोस्ट कर लूँ, क्योंकि अभी जो है जितने भी ये स्टाफ आया काम कर रहे हैं इनकी सैलरी डेट होती जा रही है। मेरे पास ऑप्शन है यहाँ से ज़ू को पोस्ट करने में, तो पूरा ज़ू जो है पोस्ट हो गया, तो अभी कोई खर्चा नहीं हो रहा। पहले जो है ज़ू को तैयार कर लेते हैं, मतलब पहले एक दो एनिमल्स को यहाँ पे ले आता हूँ ताकि विजिटर्स आना शुरू कर दे, टिकट के पैसे वगैरह आना शुरू हो जाएँ। उसके बाद फिर इसको जो है रिज्यूम कर दूंगा, मतलब मैंने अभी पोस्ट पे डाला हुआ है। तो अभी जगह डिसाइड करनी है। पहले तो मेरे को ये वाली जगह दिख रही है, काफ़ी ज़्यादा बड़ी जगह है। यहाँ पे मैं कौन सा एनिमल रख सकता हूँ, इसको मैं सोच रहा हूँ दो हिस्सों में यहाँ पे कर सकता हूँ। इधर से यहाँ से बीच से रास्ता बना दूँ वो रास्ता बनाऊंगा मैं इस साइड जाने के लिए, क्योंकि इस साइड भी यहाँ पे भी जगह है। तो यहाँ पे एक जो है इसके ऊपर पुल बना दूंगा और उसको यहाँ से कनेक्ट कर दूंगा। तो इधर की साइड एक HABITAT बना लेते हैं, एक HABITAT इधर की साइड बना लेते हैं। और एनिमल्स यहाँ पे सारे अवेलेबल हैं, तो भी एनिमल्स में देख लेते हैं क्या क्या दिख रहा है, उसके हिसाब से डिसाइड कर लेंगे। और अभी मुझे पहले एनिमल्स लाने के लिए एनिमल्स के लिए भी जगह बनानी पड़ेगी, मतलब एनिमल्स का ट्रेड सेंटर बनाना पड़ेगा और एनिमल्स का जो है क्वारंटाइन का बनाना पड़ेगा, फिर एनिमल्स का रिसर्च का बनाना पड़ेगा। तो पहले वो वाली बिल्डिंग लगा लेते हैं। उन वाली बिल्डिंग्स को तो मेरे को यहाँ पे पीछे इसके लगा लेता हूँ, उसके पीछे यहाँ पे ठीक रहेगी, या फिर इधर कहीं जगह हो तो यहाँ पे लगा सकते हैं, यहाँ पे लगा सकते हैं, यहाँ पे जगह है। तो एनिमल्स के लिए फैसिलिटीज़ में जाके सबसे पहले एनिमल्स को लाने के लिए ट्रेड सेंटर चाहिए। और ट्रेड सेंटर तो मुझे दिख रहा है कि एक तो ये ट्रेड सेंटर है यहाँ पे, ये क्वारंटाइन वाला भी है। तो मतलब एनिमल्स को डायरेक्टली लाके हम जू में नहीं छोड़ सकते, उनको लाके कुछ दिन रख के देखना पड़ता है कि वो हेल्दी हैं और ठीक है, उन्हें कोई दिक्कत नहीं है, उसके बाद ही उन्हें जू में अंदर रख सकते हैं, क्योंकि बाकी एनिमल्स की सेफ्टी भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। रिसर्च सेंटर तो बाद में लगाएंगे, इसकी भी ज़रूरत नहीं है। तो ये तो ठीक है, मुझे लगता है अभी एनिमल्स को लाने के लिए कोई और फैसिलिटीज़ की ज़रूरत है। तो अभी कुछ एनिमल्स तो परचेज कर ही सकते हैं। अभी एनिमल मार्केट में देख लेते हैं एनिमल कौन कौन से अवेलेबल हैं। तो यहाँ पे बफेलो अवेलेबल है और एलिफेंट अवेलेबल है, ये डॉग्स हैं, ये बाइसन है, तो सभी एनिमल होंगे। जैसे मैं LION सर्च करता हूँ तो LION, ये वेस्ट अफ्रीकन LION यहाँ पे अवेलेबल है। और यहाँ पे मुझे 991 कंजर्वेशन क्रेडिट्स चाहिए इस LION को परचेज करने के लिए, मतलब जू की रेटिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए। और उसके अलावा तो भी फ्लैमिंगो अवेलेबल है, तो मैं सोचता हूँ कि सामने वाली जगह जो है वो फ्लैमिंगोस के लिए बना लेते हैं। और फ्लैमिंगोस वहाँ पे सही रहेंगे क्योंकि वहाँ पे सामने LAKE टाइप की सी भी है। तो अभी ENTRANCE में सबसे सही मेरे को फ्लैमिंगो ही लग रहे हैं, तो यहाँ पे फ्लैमिंगो के लिए जगह बनाते हैं। इधर का एक पोर्शन दे देते हैं फ्लैमिंगो को। यहाँ से तो ठीक है, यहाँ से इतनी जगह नहीं है, बट यहाँ मुझे लग रहा है यहाँ मुझे बाउंड्री करनी पड़ेगी। तो अभी बैरियर्स में देख लेते हैं, बैरियर्स में ये वाली वॉल्स हैं सारी की सारी। तो इधर की साइड तो मैं ब्रिक वॉल लगा देता हूँ। तो यहाँ पे तो सारे मैंने ब्रिक की वॉल लगा दी है इधर की साइड, और इधर की साइड में लगाऊंगा ग्लास वाली वॉल, ताकि जो विजिटर्स आएंगे उनको दिख सके यहाँ पे कि अंदर कौन सा एनिमल या बर्ड है। तो ये ग्लास वाली वॉल है, ये यहाँ से लगाना शुरू करते हैं इधर की साइड से। ये सारे मैं यहाँ पे ग्लास की वॉल लगा दी है, ये सारी ग्लास की वॉल है यहाँ से लेके यहाँ तक। और यहाँ पे मैं साइड में रास्ता बनाने वाला हूँ, ये ग्लास की वॉल यहाँ तक है। तो बाकी मुझे यहाँ पे एक ENTRANCE बनानी है ताकि जो अपने कीपर्स हैं वो इसके अंदर जा सकें HABITAT के। तो यहाँ पे एक गेट लगाना है, तो HABITAT के गेट में ये वाली ऑप्शन है, ये HABITAT का ये वाला गेट लगा देता हूँ यहाँ से। इधर नहीं लग पाएगा, यहाँ पे लग जाएगा, यहाँ पे ठीक है। अब इसको रास्ते से कनेक्ट करना है, तो रास्ते से कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे पाथ बनाना पड़ेगा और यहाँ के लिए पाथ बनाते हैं थोड़ा सा। तो ये इसका ENTRANCE बना दिया है और यहाँ पे रास्ता भी कनेक्ट कर दिया है। तो अभी फ्लेमिंगोस के लाने के लिए ठीक है, एक बार फ्लेमिंगोस को पहले परचेज करते हैं। फ्लेमिंगो यहाँ नीचे आ रहे थे, बाकी यहाँ मंकी वगैरह भी दिख रहे हैं, ये मंकी के लिए साथ वाला बना देंगे। फ्लैमिंगो थे नीचे, ये रहे। तो ये टू फोर्टी डॉलर का है, ये तो परचेज कर लेते हैं। इसको सेंड टू जू भेजते हैं डायरेक्ट यहाँ पे इस वाले HABITAT के अंदर। तो इसकी डिलीवरी शेड्यूल कर दिया, ये यहाँ पे आ जाएगा। और एक नहीं परचेज करते, अभी तीन और परचेज कर लेते हैं। तो अभी ये दूसरे, ये तो OSTRICH है, ये रे फ्लैमिंगो, इसको भी अडॉप्ट करते हैं, इसको भी अडॉप्ट करते हैं और इसको भी अडॉप्ट करते हैं। और बाकी ये यहाँ पे ट्रेड सेंटर में वेट कर रहे हैं, तो ये वाला तो HABITAT में आ रहा है अभी, इसको भी इसमें भेज देते हैं यहाँ पे। तो चार फ्लैमिंगो हो जाएंगे यहाँ पे, और ये है एक, एक ये रहा। तो चार शेड्यूल कर दिए। और बाकी अपने एम्प्लॉयज़ अभी लेके आ रहे होंगे, एक बार देख लेते हैं। और मैंने गेम पोस्ट कर रखा है अभी, तो गेम मेरे को रिज्यूम करना पड़ेगा। ठीक है, अब रिज्यूम कर दिया। ये एम्प्लॉयज़ यहाँ से ले आएंगे और पहले तो यहाँ पे ट्रेड सेंटर में इस जगह पे आएंगे ये। हाँ, ये यहाँ पे लेके जा रही है। ये बाकी दूसरे वाला भी आ रहा है ले जाने के लिए, तो ये एक एक करके बॉक्स में लेके जाएंगे। तो ये बॉक्स तो काफ़ी सही खुलता है, उसका इफेक्ट भी काफ़ी अच्छा है। तो ये आ गया अपना पहला फ्लैमिंगो, तो ये दूसरा भी लेके आ गई और तीसरा पीछे मेरे को दिख रहा है। और अभी ये जो पहले रख के गई है वापस गई है, एक और लेके आएगी। ठीक है, तो ये आ चुके हैं तीन, एक और आ रहा है अभी। और अभी ये यहाँ पे इसके जो है बेसिक चीज़ें चेक कर रहे होंगे, नोट कर रहे होंगे। अभी इसको रखा है ताकि इसका ध्यान रखने के लिए इसका हाइट कितनी है, वेट कितनी है, न्यूट्रिशन कैसा है। और ये इधर क्या हुआ है, अच्छा ये यहाँ पे इसको ये ठीक नहीं लग रहा वेटर को, तो अपनी जो डॉक्टर है उसको लग रहा है कि ये थोड़ा सा ठीक नहीं है, इसको ये वापस लेके जा रही है। थोड़ा सा इसका ध्यान रखेंगे वहाँ पे क्लिनिक के अंदर, उसके बाद उसको वापस ले आएंगे। और ये अपना फोर्थ नंबर का फ्लैमिंगो भी आ गया है। वैसे नॉर्मली एनिमल्स को या बर्ड्स को ला के पहले कुछ दिन रखना होता है, बट अभी मैं जस्ट जू को स्टार्ट कर रहा हूँ, तो मैंने इसे सीधा यहाँ पे इनको डिलीवर करा दिया। तो अभी यहाँ पे जब आके वेट ने चेक किया तो एक को वापस ले गया, तीन को यहाँ छोड़ दिया उसने। एक बार उनके पास से भी देख लेते हैं। ओके, तो ये तो काफ़ी सही लग रहा है। बाकी इसकी स्टैट्स भी चेक कर लेते हैं एक बार। स्टैट्स में इसका न्यूट्रिशन तो अभी ठीक है, सोशल HABITAT एंड और बाकी इनके मुझे खाने का और पानी का इंतजाम भी तो करना है। एक मिनट पहले इसको हटाता हूँ मैं, यहाँ पे इनके HABITAT में जाके इनके खाने के लिए देख लेते हैं। इनके खाने के लिए एक तो ये FOOD बाउल लगा देता हूँ यहाँ पे बीच में, और एक ये WATER बाउल लगा देता हूँ यहाँ पे। तो ये इसमें खाना डाल देंगे अपने जो ZOO के कीपर्स हैं, और यहाँ पे जो है पानी डाल देंगे। बाकी इनके एनरिचमेंट के लिए भी देख लेंगे कि फ्लेमिंगोस को एनरिचमेंट के लिए क्या चाहिए होता है, मतलब उन्हें क्या चीज़ें पसंद है अपने HABITAT के अंदर। तो जो अपना एक फ्लेमिंगो को जो डॉक्टर लेके गई थी, तो यहाँ पे लिखा आ रहा है कि उस वाली फ्लेमिंगो को थोड़ी सी इंजरी थी, इसीलिए वो उसको वापस लेके गई है, तो उसको ठीक करके वापस यहाँ पे छोड़ देगी।
वो शायद इसको दवाई वगैरह लगा के वापस ले भी आई है, यहाँ छोड़ दिया है। और अब यहाँ पे मुझे एक रास्ता बनाना है उस साइड जाने के लिए, और रास्ता यहाँ पे पाथ है रहा, तो यहाँ पे मैं सोच रहा हूँ कि जो रास्ता है इसी तरीके का रास्ता बना लेता हूँ। ये रहा, ये वाला रास्ता है, इसको यहाँ से लेके चलते हैं इधर की साइड से, और बाकी जो वहाँ पे पुल बनाऊंगा उसको देख लेंगे उसका कौन सा बनाना है, उसको शायद वुड का बना दूंगा मैं। तो यहाँ तक तो ये रास्ता आ गया। अब यहाँ पे जो है वुडन वाला बना देते हैं। वुडन वाले में एक तो ये वाली वुड मेरे को ठीक लग रही है, तो यहाँ से थोड़ा सा इसको ऊपर की तरफ ले जाना पड़ेगा। मैंने ये पुल बना दिया और यहाँ तक रास्ता बना दिया है, तो इधर की साइड भी मैं एनिमल्स वगैरह रख सकता हूँ। और वैसे तो देखने में काफ़ी सही लग रहा है, पास से भी देख ही लेते हैं। तो ये अपनी छोटी सी LAKE के ऊपर से जो है यहाँ से एक पुल है, और इस पुल पे भी यहाँ पे लोग खड़े होके जो है काफ़ी सही व्यू ले सकते हैं। इधर का व्यू दिख सकता है, यहाँ के एनिमल दिख सकते हैं, यहाँ के दिख सकते हैं और यहाँ के दिख सकते हैं। और यहाँ पे कौन सा रखूँ, यहाँ के लिए मैं एनिमल सोच रहा हूँ कि यहाँ पे जिराफ रख लेते हैं, और LION के लिए तो मैं कहीं स्पेशल बनाने वाला हूँ, LION को तो मैं कहीं यहाँ पे ऊपर रखने वाला हूँ सेपरेट में। तो इधर जिराफ के लिए बनाना है, और जिराफ के लिए मुझे लगता है कि थोड़ी सी बाउंड्री की जो वॉल है मुझे ऊंची बनानी पड़ेगी। और वैसे मैंने देखा है कि वहाँ पे एक, एक दूसरी वाली वॉल भी है, मतलब ब्रिक की वॉल नहीं है, ये वाली वॉल है दूसरी तरीके की। तो ये चेन लिंक वाली है, इसमें से आर पार दिखता है, तो मैं इस वाली को बना लेता हूँ। ये वाली मेरे को ठीक लग रही है यहाँ पे, इसको यहाँ से शुरू करते हैं। इधर तो मैं ग्लास की बना दूंगा, और इधर से शुरू कर लेते हैं यहाँ से। और इस साइड में यहाँ पे ऐसे तो ये चेन वाली बना सकता हूँ, ये चेन वाली ठीक लग रही है, इसी को सारे में बनाता हूँ जराफ के लिए। जराफ के लिए यही ठीक रहेगी। और ये विजिटर्स आने शुरू हो गए हैं, तो अभी 119 विजिटर्स अपने ZOO में आ चुके हैं जो मुझे नीचे दिख रहा है। तो ये सारे मैंने ये जालियाँ लगा दी हैं, ये वाली, ये वाली ठीक है, क्योंकि जिराफ तो जो है इतना ज़्यादा खतरनाक नहीं होता, मतलब खतरनाक होता ही नहीं है, तो इसके लिए ये जालियों वाला ठीक है। यहाँ पे जालियों वाले में से दिखेगा भी सही, और ग्लास की कोई ज़रूरत नहीं है। फ्लेमिंगो उसके लिए मैंने ग्लास लगा दिया था, और यहाँ पे जो है ये जाली वाली लगा दी है। अब इसमें देखना है ज़राफ के खाने के लिए और पानी के लिए, और पहले ज़राफ को एक बार देख लेते हैं, ज़राफ को भी परचेज कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अपनी ZOO की जो रेटिंग है वो भी मैटर करती है कि कौन से एनिमल हम ला सकते हैं या नहीं ला सकते।
तो अभी यहाँ जराफ सर्च कर लेते हैं, जराफ के लिए नहीं, अभी जराफ अवेलेबल नहीं है, रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार, क्या पता अवेलेबल हो। नहीं, जराफ अवेलेबल नहीं है तो कोई बात नहीं, इस वाले HABITAT में अभी कोई और रख देते हैं, बाद में उसको रिप्लेस कर देंगे, जराफ को यहाँ पे रख देंगे। और ये कैमल है यहाँ पे, कैमल को अडॉप्ट कर सकता हूँ मैं, कैमल की रेटिंग जो है 125 चाहिए, अपने ZOO की 305 है। बाकी यहाँ पे ग्रिजली BEAR भी है, ग्रिजली BEAR ले लेते हैं, ग्रिजली BEAR ठीक लगेगा यहाँ पे। और ग्रिजली BEAR के लिए ये वाली जालियों वाली ठीक रहेगी, वैसे तो नहीं तोड़ पाएगा इसको। और बाकी अगर देख लेंगे, अगर यहाँ से तोड़ेगा इनको तो यहाँ पे कोई और दूसरी वॉच लगा देंगे और उसको पकड़ लेंगे। और पकड़ने की भी ऑप्शन है, अगर एनिमल यहाँ से भागता है तो मैं अपने जो ZOO के कीपर्स हैं उनसे जो है कह सकता हूँ, वो उसको पकड़ सकते हैं। तो अभी ग्रिजली BEAR को ले लेते हैं। ग्रिजली BEAR ये वाला तो काफ़ी ज़्यादा महंगा है, ये नहीं लेना, ये ठीक है, ये इलेवन हंड्रेड वन डॉलर का है, इसको अडॉप्ट कर लेते हैं और इसको यहाँ पे भेज देते हैं। नहीं, ये ग्रिजली BEAR के लिए लोकेशन ठीक नहीं है तो यहाँ नहीं भेज सकते। ठीक है, परचेज कर लिया, उसको ट्रेडिंग सेंटर में रहने देते हैं, अभी उसके लिए दूसरा HABITAT बना देंगे। एलिफेंट को ला सकता हूँ मैं, एलिफेंट के लिए नहीं, रेटिंग नहीं है एलिफेंट के लिए भी सही। ये PANDA को तो ले सकता हूँ, PANDA को अडॉप्ट करके PANDA को, PANDA भी यहाँ पे, ओ PANDA यहाँ पे, ओ यहाँ पे ग्रिजली BEAR और PANDA इसलिए नहीं आ पा रहे हैं क्योंकि यहाँ मैंने HABITAT का गेट नहीं लगाया। HABITAT का गेट होगा तो ही तो अंदर उन्हें पहुँचाया जा सकता है। और अभी ये यहाँ पे शाम हो गई और ये यहाँ पे घूम रहे हैं सारे के सारे विजिटर्स। क्या देख रहे हैं, फ्लेमिंगोज को देख रहे हैं। तो मैं ZOO को क्लोज करता हूँ, उनको बाहर निकालता हूँ। मुझे लगता है मैंने रात को ज़्यादा देर तक ही ZOO को ओपन रख लिया है। और सामने एक WATERFALL भी है तो मैंने अभी अभी देखा, काफ़ी सारी चीज़ें हैं यहाँ पे देखने के लिए। तो ये WATERFALL यहाँ से आ रहा है और यहाँ से इधर नीचे आ रहा है। ठीक है, अभी रात हो गया, पहले मैं ZOO की टाइमिंग थोड़ी सी कम करूँ। ZOO को रात को ओपन नहीं करते, सिर्फ शाम तक ही ओपन रखते हैं। तो ये साढ़े ग्यारह तक मैंने किया हुआ है, नहीं इसको कम करता हूँ, इसको मैं कर देता हूँ शाम के सात बजे तक। ठीक है, अपने एनिमल्स को भी क्योंकि आराम तो करना ही होता है, तो ये सात तक ठीक है। बाकी इस वाली ENTRANCE में मुझे एक गेट लगाना है, तो वो गेट मैं यहाँ पे से इधर से लगा देता हूँ। और तो ये लग गया गेट यहाँ पे। अब ठीक है, अब यहाँ पे ग्रिजली BEAR आ जाएगा। पहले शायद गेट की वजह से नहीं आ रहा था, अभी देख लेते हैं ये अपने एनिमल ट्रेड सेंटर में आ चुका होगा। तो ये PANDA भी आ चुका है और BEAR भी आ चुका है, तो BEAR को भेज देते हैं यहाँ पे। हाँ अब आ गया, गेट की वजह से ही नहीं आ पा रहा था। अब इतने ये आता है, इतने मैं इसके HABITAT पे खाने के लिए और पानी के लिए ट्रफ और WATER बॉल्स लगा देता हूँ। तो ये तो हो गया FOOD के लिए, और पानी के लिए ये बड़े वाला लगा देता हूँ। ये छोटा है, ये बड़ा है, ठीक है, ये बड़े वाला लगाते हैं। तो ये यहाँ से लेके जा रही है डब्बे में। ठीक है, यहाँ पे विजिटर्स काफ़ी सारे आ रहे हैं और ये सॉफ्ट ड्रिंक के लिए भी भीड़ लगी हुई है और ये बर्नी बेक्स पे भी भीड़ लगी हुई है। तो अपना प्रॉफिट प्रॉफिट आना शुरू हुआ नहीं हुआ, देख लेते हैं एक बार।
हाँ ये फाइनेंस में जाके यहाँ पे इनकम आनी शुरू हो गई है तो अभी twenty six hundred twenty one dollar आ चुके हैं तो इनकम शुरू हो गई है और अभी तो काफ़ी सारे खर्चे हो रहे हैं। तो अभी इनकम थोड़ी थोड़ी धीरे धीरे बढ़ना शुरू होगी, जैसे जैसे मैं एनिमल्स लाने शुरू करूँगा विजिटर्स आने ज़्यादा शुरू हो जाएंगे और इनकम भी आनी शुरू हो जाएगी। और अभी जो है अपने ZOO पे इंस्पेक्टर आया हुआ है, मतलब इंस्पेक्टर विजिट करने आया है एनिमल्स के वेलफेयर के लिए कि जो हम एनिमल्स रख रहे हैं उनका ध्यान रख रहे हैं या नहीं रख रहे। को यहाँ पे कुछ गड़बड़ लगी तो ये यहाँ पे एनिमल्स को रखने का अपना लाइसेंस कैंसिल कर सकता है और एनिमल्स को कुछ को वापस ले आ सकता है। तो बाकी वैसे तो ठीक ठाक है, मैंने इनके पानी का और खाने का और इनकी जो HABITAT है वो भी सही बनाया। बाकी इंस्पेक्टर को एक बार विजिट करने देते हैं, उसके बाद देखते हैं कि यहाँ पे क्या रिपोर्ट वो देता है। और अभी मैंने एक PANDA तो परचेज कर ही लिया है, PANDA के लिए इधर बना लेते हैं क्योंकि यहाँ की जगह भी ऑलमोस्ट रेडी है, बस यहाँ फेंसिंग करनी है। और PANDA के लिए क्या लगे, PANDA के लिए मैं सोच रहा हूँ ऐसे जालियों वाली वॉल ही बना देते हैं। तो यहाँ से बनाना शुरू करते हैं PANDA के लिए जालियों वाली वॉल इधर से। बाकी इसकी मैं हाइट ऊंची कर सकता हूँ, मतलब अभी ये दो मीटर की है, इसको अगर मेरे को एक्सटेंड करना है तो मेरे को बस यहाँ से इसको सिलेक्ट करना है, इसको यहाँ से करके ऊपर ड्रैग कर लेना है और ये यहाँ से इसकी हाइट जो है एक्सटेंड हो जाएगी। तो ये PANDA के लिए मैंने यहाँ बना दिया है, ये यहाँ से रास्ता जाएगा ये PANDA के HABITAT में यहाँ पे ENTRANCE के लिए। बाकी विजिटर्स यहाँ से देख सकते हैं। और ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा बन गया है। ये यहाँ से पूरी फेंसिंग मैं करते गया हूँ और यहाँ तक जहाँ तक बाउंड्री है इधर तक लेके गया हूँ। और यहाँ पे PANDA के लिए काफ़ी स्पेस हो जाएगा। और अभी तो फिलहाल एक ही रख रहे हैं, बाकी बाद में काफ़ी सारे रख देंगे। और ये फेंसिंग मैंने यहाँ से जो है इधर तक बिल्कुल माउंटेन के नीचे तक ले लिया है। और इधर ये ट्रीज भी इसी के HABITAT के अंदर आ गए हैं, तो ये काफ़ी बड़ा हो गया है। बाकी इसके लिए जो है पहले मैं खाने का और पानी का पहले ही लगा देता हूँ HABITAT में इसके FOOD के लिए। तो सेम टू सेम वही FOOD बॉल लगाने वाला हूँ और सेम टू सेम यही WATER का है। बाकी इनके एनरिचमेंट के लिए आइटम देखने पड़ेंगे कि किसी एनिमल को अंदर POND पसंद है, पानी पसंद है, किसी को कुछ और मतलब बैम्बू या ट्री छोटे चाहिए, तो उसके हिसाब से बाद में लगाएंगे एनिमल्स का देख देख के उनको क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत है। अभी फिलहाल दो चीज़ें सफिशिएंट हैं, खाने का और पानी का इंतजाम हो गया है। अब बस जो PANDA मैंने परचेज कर रखा है वो मेरे ट्रेड सेंटर में जो गेट के पास है उसको यहाँ पे बुला लेता हूँ। तो ठीक है, उसकी डिलीवरी यहाँ शेड्यूल कर दी। और बाकी एक बार देख लेते हैं कि और अपने ZOO में क्या चल रहा है। तो ये ZOO के चैलेंजेस हैं, ये तो बाद में करेंगे। तो अभी जो इंस्पेक्टर की रिपोर्ट थी वो ठीक आई है, मतलब उसमें जो है उसने कहा है कि क्लीननेस वगैरह ठीक है। बाकी एनिमल्स के लिए थोड़ा सा उसने कहा है कि जो है एनरिचमेंट के लिए और कुछ आइटम्स लगाने की ज़रूरत है। तो अभी फ़िलहाल ठीक है, फिलहाल कोई इशू नहीं है। तो इंस्पेक्टर फिर से कुछ टाइम बाद चेक करने आएगा, इतने जो है अपना ZOO थोड़ा सा ग्रो भी हो जाएगा और सही भी हो जाएगा। ये क्या लोगों कैश की वार्निंग आने लगी है। तो अभी सिर्फ फोर्टी सेवन हंड्रेड डॉलर बचे हैं, तो अभी कैश काफ़ी कम हो गया क्योंकि मैंने काफ़ी सारा खर्चा कर दिया है। और ये यहाँ पे PANDA को लेके जा रहा है यहाँ पे छोड़ने के लिए, क्योंकि अभी मैंने तीन एनिमल्स परचेज कर लिए हैं, काफ़ी सारी फेंसिंग की है, उनका HABITAT बनाया है, काफ़ी सारी चीज़ें बनाई हैं। ये जो मैंने यहाँ पुल वगैरह रास्ते वगैरह बनाए हैं, इन सब का भी जो है आइटम परचेज करने पड़े, तो इनमें भी खर्चा आता है। तो अभी कुछ टाइम के लिए खर्चे को रोकते हैं, मतलब एक दिन के लिए खर्चे को रोकते हैं, मतलब कुछ विजिटर्स को आन देते हैं जो अपने ZOO पे आएंगे, टिकट लेंगे, टिकट परचेज करेंगे, उससे प्रॉफिट होगा, उसके बाद फिर जो है दोबारा से और चीज़ें बनाना शुरू कर देंगे। अभी तो काफ़ी सारे विजिटर्स आ रहे हैं, तो अभी 224 आए हैं, तो सुबह सुबह अगर 224 आ गए हैं तो मुझे लग रहा है काफ़ी सारे और भी आ जाएंगे। और ये यहाँ पे क्या धरना दे रहे हैं, ये क्या है इनके हाथ में, कौन है ये, पता नहीं ये क्या कर रहे हैं यहाँ खड़े होके। चलो ठीक है ना, करने दो जो कर रहे हैं ये। और बाकी अपने विजिटर्स वगैरह तो आ ही रहे हैं, ये सिक्योरिटी यहाँ पे है। और इधर क्या देखने जा रहे हो, इधर तो कुछ मैंने लगाया ही नहीं है। वैसे यहाँ पे भी लोकेशन काफ़ी सही है, ये भी अपने किसी बर्ड वगैरह के लिए ना, कोई छोटा बर्ड होगा उसको यहाँ पे इसका HABITAT बना सकता हूँ। और ऊपर की साइड तो पूरा पूरा ग्राउंड है, इसको तो मैं LION के लिए सोच रहा हूँ कि यहाँ पे स्पेशल LION के लिए बनाऊंगा और LION के लिए यहाँ पे ये पानी वगैरह का रहेगा और TIGER वगैरह के लिए भी यहीं कहीं बना देंगे, इधर काफ़ी सारी जगह है। और ये अपने मंकीज़ वगैरह के लिए हो सकता है इधर, हाँ ये मंकीज़ वगैरह के लिए कर सकता हूँ मैं। बाकी अभी थोड़ा सा प्रॉफिट आने देने का वेट करना पड़ेगा। बाकी जगह की कोई कमी नहीं है, जगह बहुत सारी है, ये जगह यहाँ पे, यहाँ पे एलिफेंट वगैरह को रखा जा सकता है। PANDA को देख लूँ, PANDA को पहुँचा दिया इन्होंने, तो PANDA ये आ गया PANDA अपना। तो ये ऐसे आलसी की तरह खड़ा क्यों है, अबे थोड़ा घूम ले इधर। ये तो सोने के चक्कर में मुझे लग रहा है इसको नींद आ रही है, थक रखा है। देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो ठीक है चलो इसको तो नहीं छेड़ते ज़्यादा ना। अभी यहाँ पे थोड़ी देर विजिटर्स आ जाएंगे। और वैसे इसका वेलफेयर वगैरह ठीक है, न्यूट्रिशन भी, सोशल तो 100% है। न्यूट्रिशन के लिए मैंने लगा दिया है FOOD और पानी का, तो अभी अपने एम्प्लॉइज आके यहाँ पे डाल देंगे इसको FOOD और पानी। बाकी इधर की साइड कुछ विजिटर आए नहीं अभी, बाकी विजिटर्स यहाँ तक तो आए गए हैं, यहाँ पे देख ही रहे हैं भालू को। और भालू यहाँ घूम रहा है, भालू शायद कुछ ज़्यादा ही पसंद आ रहा है, सब यहीं पे खड़े हुए हैं आके। तो भालू के भी न्यूट्रिशन वगैरह सब कुछ ठीक है। और ये भालू को अभी देख रहे हैं यहाँ पे, इनको देखते हैं क्या कर रहे हैं। अबे तुमने बोर्ड वोर्ड क्या ले रखे हैं हाथ में, ये ये क्या है? ये मेरे को बोर्ड वोर्ड देख के ठीक ही लग रहा है, मेरे को लग रहा है कि ये कुछ प्रदर्शन वगैरह कर रहे हैं अपने खिलाफ ना, ऐसे जैसे इन्होंने बोर्ड वोर्ड लगे। चलो ठीक है, इनको बाद में देखेंगे, अभी अपने यहाँ विजिटर्स देख रहे हैं। तो फ्लेमिंगो उसको देखने में लगे हुए हैं। और अभी जो है इनको आए तो अभी कितने टू सिक्स सिक्स हो गए, तो अभी इनसे भी थोड़ा प्रॉफिट आएगा, तब और HABITAT बनाएंगे और, और बाकी एनिमल्स परचेस करके लेके आएंगे। तो अभी उसके लिए थोड़ा वेट करना पड़ेगा, विजिटर्स को यहाँ घूमने देते हैं, एक दो दिन का प्रॉफिट इकट्ठा करते हैं, फिर उसके बाद जैसी और कैश इकट्ठा हो जाएगा और चीज़ों को बनाना शुरू कर देंगे, क्योंकि ZOO तो अभी काफ़ी ज़्यादा बड़ा बनने वाला है। तो अभी फिर आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।